Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग 38 Size Blouse की कटिंग करने वाले हैं। तो बिल्कुल ये हमारा अस्तर वाला blouse है, इसी में हम लोग कटिंग सीखेंगे। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं, मैंने दो अस्तर लिया है क्योंकि हमें एल्बो स्लीव्स बनानी है। तो अगर आप एक अस्तर से बनाते हो, एल्बो स्लीव्स अगर आपके 11 इंच की रहती है तो फिर एक अस्तर में नहीं होता है। जो भी blouse बनाते हैं उनको पता होता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे दो अस्तर लिया है, एक से मैं स्लीव्स कट करूंगी और एक से हम फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट और जो भी कपड़ा लगेगा हम यहाँ से कट कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने फ्रंट पार्ट मतलब अस्तर वाले कपड़े की कटिंग करेंगे। मेन फैब्रिक की कटिंग हम बाद में करते हैं। तो अभी हम मेन फैब्रिक और एक अस्तर साइड में रख देते हैं। एक अस्तर हमने ले लिया है। अब हम इसको पूरा ओपन कर लेंगे इस तरह से। तो इसको पूरा खोल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने अपने कपड़े को पूरा ओपन कर लिया है। अब ओपन करने के बाद इसको हमको डबल फोल्ड करना है, ठीक है। तो डबल फोल्ड हम कैसे करेंगे, तो देखो ये हमारा डबल फोल्ड हो गया है, देख सकते हो आप। इस तरह से हमें डबल फोल्ड करना है। और अब मैं बता दूं, ये जो हमारा डबल फोल्ड में है, ये जो ऊपर की साइड हमारा कपड़ा है ये हमारा बैक पार्ट है और ये जो नीचे की साइड हमारा कपड़ा है ये हमारा फ्रंट पार्ट है, ठीक है। तो अब हम इसकी लेंथ लेंगे। तो हमें लेंथ कैसे निकालनी होती है, देखो पहले तो हमें अपने blouse की जितनी भी लेंथ तैयार रखना है उसका हमें नाप पता होना चाहिए, जिनका भी blouse बना रहे हैं, ठीक है। अब हमने ये जो बैक पार्ट ऊपर की तरफ है, सबसे पहले हम अपने blouse की लेंथ लेंगे। तो लेंथ हमको कितना रखना है, जितना भी तैयार रखना है। मान लो आपको 14 इंच blouse तैयार रखना है, मतलब मुझे ये blouse जो तैयार चाहिए ये 14 इंच blouse तैयार रखना है। अब हम इसमें 1.5 इंच प्लस करके लेंगे बैक पार्ट में, क्योंकि यहाँ पे हमारा हाफ इंच शोल्डर में जाएगा और 1 इंच नीचे की साइड बॉटम फोल्ड करने में जाएगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे 15.5 इंच की पूरी लेंथ लेनी है। तो आप क्या समझे, आपको जितना blouse तैयार रखना है उसमें से सिर्फ आपको बैक पार्ट में 1.5 इंच लेना है, ठीक है, प्लस करके। ये हमारा ऊपर का कपड़ा निकल आया, मैं आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ। देखिए यहाँ से हमने इंची टेप रखा और ये हमारा साढ़े चौदह इंच, वो सॉरी साढ़े पंद्रह इंच का कपड़ा है नीचे की साइड, ठीक है। अब ये बैक पार्ट को लेने के बाद फ्रंट पार्ट में हमको 1 इंच या 1.5 इंच आपको प्लस करके ले लेना है। तो देखो यहाँ पे आपको फ्रंट पार्ट में 1 इंच या फिर 1.5 इंच प्लस करके लेना है। तो 1 इंच हम किस केस में लेंगे, अगर आपके पास कपड़ा कम बच रहा है तो फिर आपको यहाँ पे 1 इंच ले लेना है। अगर आपके पास कपड़ा ऐसे परफेक्ट है यानी कि 1.5 इंच हो जाएगा तो आपको 1.5 इंच पूरा रख लेना है, ठीक है। तो ये हमने अपनी लेंथ निकाल ली फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की। तो हमने फ्रंट पार्ट में एक्स्ट्रा क्यों लिया है, क्योंकि हमारे फ्रंट पार्ट में प्लेट पड़ती है तो वहाँ पे कपड़ा हमें ज़्यादा लगता है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने अपना लेंथ निकाल लिया। अब लेंथ निकालने के बाद इसको हमको डबल फोल्ड में कर देना है, यानी कि डबल फोल्ड में तो हो चुका था, अब हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे तो ये हमारे 4 फोल्ड में हो जाएंगे। तो देखो एक दो, तीन और चार, ये हमारे चार लेयर में कपड़ा हो गया है। और मैं इसको आपको बता दूं, ये जो हमारा बैक पार्ट था ये हमारा अंदर के साइड चला गया है। अब ऊपर जो कपड़ा आया हमारा, ये हमारा आया फ्रंट पार्ट, बैक पार्ट हमारा नीचे चला गया, फ्रंट पार्ट आ गया। अब हम इसको ऐसे रखेंगे, कपड़े के बंद भाग को अपनी साइड को रखेंगे, खुले भाग को उधर साइड को रखेंगे, ठीक है। और बराबर से कपड़े को मिला लेना है। तो देखो इस तरह से ये हमने इसको पूरा फोल्ड करके रख लिया है। अब ऐसे रखने के बाद हमारी लेंथ निकल चुकी है। अब हम यहाँ पर नाप लगाएंगे गले के लिए, ठीक है। तो अड़तीस साइज के blouse में हम गले के लिए ढाई इंच पर निशान लगाएंगे। ये हमने ढाई इंच पर निशान लगाया। अब यहीं से हमको लेंथ लेनी है, तो आपको गले की जितनी भी लेंथ फ्रंट पार्ट की तैयार रखना है, क्योंकि ये ऊपर की साइड हमारा फ्रंट पार्ट कपड़ा है। तो यहाँ पे आपको जितना भी तैयार रखना है उसमें से हाफ इंच प्लस करके लेना है। जैसे कि हम अपने फ्रंट पार्ट का गला बहुत बड़ा तो नहीं कर सकते हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा हमारा छः इंच या साढ़े छः इंच तक ही रहता है और इससे कम हो जाएगा लेकिन ज़्यादा नहीं होगा। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप बहुत ज़्यादा डीप पहनते हो तो फिर सात इंच, सात इंच से एक्स्ट्रा नहीं लेना है, वरना फिर आपका फ्रंट पार्ट का गला खराब हो जाएगा, ठीक है। तो ये मुझे तैयार रखना है छः इंच, तो छः इंच में मैं यहाँ पे हाफ इंच प्लस करके लूँगी। तो जितना भी आपको तैयार रखना है गला उसमें से हाफ इंच प्लस करना है, क्योंकि हमारा यहाँ पे शोल्डर पे सिलाई में कपड़ा लगता है और जब हम यहाँ पे पाइपिंग या फिर गले को फोल्ड करते हैं तो वहाँ पे भी कपड़ा लगता है, तो हाफ इंच हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा लेना होता है। तो बस यहाँ से हमने इंची टेप रखा और साढ़े छः इंच पर यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से। ये हमने यहाँ पे लाइन ड्रॉ किया, इधर एक साइड ए नीचे की साइड भी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे, यानी कि यहाँ पे हमें एक बॉक्स बना लेना है। हाफ इंच पर ऐसे निशान लगाना है और गोलाई कर लेना है। तो अगर आप गोल गला बना रहे हो तो गोलाई करिए, अगर वी गला बना रहे हो तो वी गला का शेप दे दीजिए, ठीक है। अब हमने ये गला निकाल लिया। अब गला निकालने के बाद शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो देखो यहाँ पे कोई कोई शोल्डर जैसे थोड़ा सा डीप में पहनता है, यानी कि शोल्डर किसी को ज़्यादा पसंद होता है या फिर किसी को कम पसंद होता है। तो यहाँ पे जो मुझे blouse बनाना है तो उनको शोल्डर रखना है पूरा ढाई इंच का, तो हाफ इंच प्लस करके लेंगे, यानी कि तीन इंच पर यहाँ से निशान लगाएंगे। तो ये हमारा कपड़े के बंद भाग से साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाना है। अगर आप जैसे नॉर्मल शोल्डर पहन रहे हो तो फिर आपको यहाँ पे कपड़े के बंद भाग से पाँच इंच पर निशान लगाना है इस तरह से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाऊंगी इस तरह से। ये मैंने साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाया। अब हम क्या करेंगे, यहीं से नीचे की साइड को आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे। तो ये हमारा कितना आएगा, साढ़े छः इंच, ठीक है। बस यहाँ पे हमें साढ़े छः इंच पर निशान लगा लेना है इस तरह से। ये हमने साढ़े छः इंच पर निशान लगाया। एक लाइन हमें इधर साइड को ड्रॉ करनी है, तो ये हमने लाइन ड्रॉ कर लिया। अब हम यहाँ पे गोलाई देंगे। तो देखो बैक पार्ट में हमें दो इंच पर गोलाई देना होता है तो दो इंच के एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हाफ़ इंच पर हमें फ्रंट पार्ट डाउन करना है। तो यहाँ से हमारा बैक पार्ट कट होगा और यहाँ से हमारा फ्रंट पार्ट। अब हम क्या करते हैं, यहीं पर ऐसे गोलाई कर लेंगे दो बार। तो बस यहाँ पे मैं गोलाई कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने यहाँ पे गोलाई कर लिया है। अब ये गोलाई करने के बाद हमारा आर्म होल भी कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पे सीने का नाप लगाएँगे। तो जैसे कि आपको पता है, ये मैं अड़तीस Size Blouse बना रही हूँ सीने का। तो यहाँ पे हम चौथा भाग करके लगाएँगे। तो चौथा भाग हमारा अड़तीस का चौथा भाग कितना आएगा? साढ़े नौ इंच। तो ये हम कपड़े के बंद भाग से साढ़े नौ इंच पर निशान लगा देंगे इस तरह से। और यहाँ पे हमें दो इंच प्लस करके लेना है मार्जिन के लिए, ठीक है? ये हमने मार्जिन ले लिया, थोड़ा एक्स्ट्रा ले लिया है क्योंकि यहाँ पे मुझे आस्तीन तो दूसरे वाले उससे बनाना है तो मैंने थोड़ा मार्जिन एक्स्ट्रा ले लिया है। लेकिन आप क्या करिएगा, सिर्फ़ दो इंच लीजिएगा, ठीक है? अगर आप इसी से स्लीव्स निकाल रहे हो। अब हम नीचे की साइड कमर का निशान लगाएँगे तो ये कमर है हमारा जिसका भी blouse बना रहे हैं तो ये हमारा तीस इंच साइज़ का blouse है। तो यहाँ पे हम कमर का चौथा भाग करके निशान लगाएँगे तो ये हम साढ़े सात इंच पर निशान लगाएँगे। इस तरह से ये हमने साढ़े सात इंच पर निशान लगाया और यहाँ पे भी मार्जिन हमने ऊपर ढाई इंच लिया है तो नीचे भी ढाई इंच ले लेंगे। अब हम क्या करेंगे, बस इन निशानों को इस तरह से मिला देंगे। तो देखो ये हमने यहाँ पे फिटिंग वाले निशान मिला लिया है और यहाँ से यहाँ तक मार्जिन वाला निशान मिला लिया है। तो अब हमारा इतना blouse कंप्लीट हो गया है फ्रेंड्स। अब इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले बेल्ट के लिए निशान लगाएँगे, यानी कि ये जो योक पट्टी हमारी कट होती है तो हम क्या करेंगे यहाँ से, ठीक है, यहाँ से अपना इंची टेप रखेंगे और यहाँ पर नीचे की साइड को हमको साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाना है अपने बेल्ट के लिए। ये हमने साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाया। अगर आप ऊपर से रख रहे हो तो यहाँ से आपको बारह इंच लेना है, क्योंकि ये थोड़ी सी हम लॉन्ग लेडीज़ का बना रहे हैं तो फिर हमने बारह इंच लिया है। अगर आप जैसे नॉर्मल लेडीज़ का बना रहे हो तो फिर साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगाना है। अब हमने ये निशान लगा लिया। अब हमको क्या करना है, इधर साइड देखना है कितना कपड़ा बचा। तो ये हमारा साढ़े पाँच इंच बचा है, तो इधर हम एक इंच कम करके निशान लगाएँगे, यानी कि साढ़े चार इंच कर लेंगे। ये हमने निशान लगाया। अब हम इन निशानों से इस तरह से निशान मिला देंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमने यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, हाफ इंच ऊपर की साइड को ऐसे निशान मिलाएँगे और नीचे की साइड हाफ इंच ऐसे ले जाएँगे, यानी कि यहाँ पे हमें हाफ इंच ऐसे नीचे थोड़ा सा गोलाई करना है और फिर इसी निशान में ऐसे मिला देना है।
इस तरह से हमें अपने इसमें बेल्ट में गोलाई कर लेना है। अब ये गोलाई करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपने टक्स लगाएंगे। तो टक्स कैसे लगाएंगे, सबसे पहले हम अपने बस पॉइंट का निशान लगाएंगे। तो ऊपर से नीचे की साइड को हमको 9 इंच पर निशान लगाना है। ये शोल्डर का बिल्कुल सेंटर लेना है और ये हमें 9 इंच पर निशान लगाना है। ये हमने 9 इंच पर निशान लगाया। अब हमने ये जो निशान लगाया यहीं से हमें 1.5 इंच छोड़ते हुए एक लाइन इधर को खींचनी है। एक टक्स हमारा इधर हो गया, एक हमें नीचे की साइड खींचनी है तो यहाँ पे भी हम 1.5 इंच छोड़ते हुए लगाएंगे और एक हमको इधर साइड लगाना है फिटिंग साइड, तो यहाँ पे भी हम 1.5 इंच छोड़ते हुए निशान लगाएंगे। तो ये हमारे 3 टक्स हो गए हैं और एक हम आर्म होल साइड लगाएंगे। तो इस तरह से ये हमारा आर्म होल साइड जो हम लगाएंगे ये हम 2 इंच छोड़ते हुए लगाएंगे इस तरह से। तो ये हमारे 4 टक्स कंप्लीट हो गए, आप देख सकते हो। इस तरह से हमने अपने 4 टक्स कंप्लीट किया। अब देखो यहाँ पे हम शोल्डर भी डाउन करेंगे जिससे कि हमारा गला उतरे नहीं। तो बैक पार्ट का हमें लेंथ भी लेना है तो हम गला हाफ इंच इधर गले साइड से हाफ इंच ऐसे डाउन करेंगे और बस इस तरह से निशान लगाएंगे, यानी कि इधर साइड हमारा इतना ही कपड़ा रहेगा, इधर हमारा हल्का सा हाफ इंच ऐसे कट होगा। तो अब हमने ऐसे निशान लगा लिया है। अब हमारे सारे निशान कंप्लीट है। अब हम इसको ऐसे ही कट कर लेंगे। तो बाहर साइड से कट करेंगे और देखो बैक पार्ट में मुझे डिज़ाइन बनाना है गले में, तो मैं यहाँ पे गला कट नहीं करूँगी, ऐसे गला, गला कट करते हुए इधर को निकाल दूंगी। इसके बाद बैक पार्ट हम निकाल देंगे, फिर फ्रंट पार्ट का गला कट कर लेंगे। तो बस मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने इसे कट कर लिया है साइड से। अभी हमने गला नहीं कट किया है और ना ही हाफ इंच जो अंदर की साइड डाउन करना है वो कट किया है। तो बस अब हम क्या करेंगे, अपना बैक पार्ट निकाल देंगे और बैक पार्ट निकालने के बाद अब हम फ्रंट पार्ट को ऐसे रख लेंगे। अब रखने के बाद अब हम ये हाफ इंच जो अंदर की साइड डाउन किया है इसे कट कर लेंगे, गला कट कर लेंगे, बेल्ट कट कर लेंगे। तो बस इसे हम कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से ये हमारा फ्रंट पार्ट भी कट हो चुका है। अब हम इसको ऐसे पूरा ओपन कर लेंगे। तो देखो जैसे हमने इधर साइड टक्स लगाया सेम ऐसे ही इधर भी लगाना होगा। अभी हम इसे बीच से अलग नहीं करेंगे, इसको हम मेन फैब्रिक में जोड़ने के बाद इसे बीच से अलग करते हैं। तो बिल्कुल सेंटर से हमें लाइन ड्रॉ कर लेना है, लेकिन अभी कट नहीं करेंगे। जब हम अपना मेन फैब्रिक इसमें जोड़ लेंगे इसके बाद इसे हमें कट करना होता है। अब हम क्या करेंगे, इनको हल्का सा डार्क कर लेंगे और इधर साइड छाप लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने दोनों साइड टक्स कंप्लीट कर लिया है। ये हमारा फ्रंट पार्ट पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं।
अब हमारा ये बैक पार्ट आ गया है। तो बैक पार्ट में मैं क्या करूँगी, यहाँ पे अपने गले में डिज़ाइन बनाऊंगी, तो वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी, लेकिन दूसरे वीडियो में शेयर करूँगी, अभी इस वीडियो में नहीं शेयर करूँगी। यहाँ पे हमें चार इंच पर डॉट लगाना होता है। अगर आप अगर आपको यहाँ पे गोलाई वाला गला बनाना है तो आप ऐसे ही गोल गला बना सकते हो। मैं यहाँ पे डिज़ाइन बनाऊंगी तो फिर मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। यहाँ पे मैं जो भी डिज़ाइन बनाऊंगी वो आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। ये हमने डॉट का निशान लगाया चार इंच, ऊपर की साइड भी हमें चार इंच का निशान लगाना है इस तरह से, और सेम ऐसे ही इधर साइड भी निशान लगा लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमारे डॉट कंप्लीट हो गए हैं। गला मैं आपको बाद में शेयर करूंगी। और ये जो हमारा कपड़ा बचा हुआ है साइड से, ठीक है, अगर आप सेम इसी से स्लीव्स निकाल रहे हो तो यहाँ पे आपकी छोटी स्लीव्स आएगी, ठीक है, तो आप यहीं से निकाल सकते हो। आपके यहाँ पे तीन इंच से चार इंच तक की स्लीव्स आ जाएगी। तो बस चार इंच की यहाँ पे आपको स्लीव्स निकाल लेना है। लेकिन मैं स्लीव्स कट कैसे करते हैं ये मैं आपको दूसरे वाले अस्तर में बताती हूँ। ये है हमारा अस्तर, इससे मैं स्लीव्स निकालूंगी तो पूरा ओपन कर लेते हैं, एक साइड से निकालेंगे जिससे कि हमारा पूरा कपड़ा खराब नहीं हो। तो देखो इसको मैंने इस तरह से फोल्ड कर लिया, दो फोल्ड किया है मैंने इसको, तो इस तरह से फोल्ड किया। फोल्ड करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ से हमारी दो स्लीव्स निकल आएगी इस तरह से। ये हमारे चार लेयर में कपड़ा हो गया। अब हमारी यहाँ से दो स्लीव्स निकल आएगी, इतना हमारा इधर का कपड़ा बच जाएगा। तो जो हमारा डिज़ाइन वगैरह बनेगा उसके लिए काम आएगा, गले में जो बैक पार्ट में हमारा डिज़ाइन बनेगा। तो देखो इस तरह से ये हमने इसको फोल्ड कर लिया है। अब फोल्ड करने के बाद ये जो हमारा कपड़े का बंद भाग है दोनों साइड, यहाँ से हमें अपने आस्तीन की लेंथ लेनी है। तो मैंने जैसे आपको बताया यहाँ पे मुझे एल्बो स्लीव्स बनाना है तो आस्तीन की लंबाई मुझे रखनी है साढ़े दस इंच की। तो साढ़े दस इंच की हमें आस्तीन की लंबाई रखनी है, तो ये हम लेंगे ग्यारह इंच पर। इस तरह से ये हमने ग्यारह इंच पर लंबाई ली, यहाँ पे हमने निशान लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, ये हमारा इधर साइड का आर्म होल में जुड़ेगा जाके, तो इसकी लंबाई हमको कितनी लेनी है, ये लंबाई हमको सीने के चौथा भाग करना है। तो जैसे आपको पता है ये मैं अड़तीस साइज का blouse बना रही हूँ, तो यहाँ पे हमारा साढ़े नौ इंच आएगा। तो यहाँ पे हमको साढ़े नौ इंच पर एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है यहाँ तक। ये हमने लाइन ड्रॉ किया। अब हम क्या करेंगे, इधर साइड भी एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, यानी कि यहाँ पे हमें एक बॉक्स बना लेना है। ये हमने यहाँ पे एक बॉक्स बना लिया। तो ये हमारी एल्बो स्लीव्स है, इसलिए हम इसे तीन इंच पर डाउन करेंगे। यहाँ पे हमने तीन इंच पर निशान लगाया, जो हमारा आर्म होल साइड जुड़ता है, ठीक है। यहाँ पे हमने तीन इंच पर निशान लगाया। अगर आप, तो अगर आप यहाँ पे चार इंच की या तीन इंच की आस्तीन बना रहे हो तो फिर आपको सिर्फ यहाँ पे दो इंच या फिर डेढ़ इंच पर ही डाउन करना है, ये निशान लगाना है, ठीक है। अब हमने ये निशान लगाया, इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से।
तो ये हमने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब हमें यहाँ पे आस्तीन का सेप देना है इस आकार का। तो यहाँ पे हमारा इधर इस ऐसे ही रहेगा, हल्का सा गोलाई करते हुए इधर अंदर साइड को ऐसे करना है। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पे आस्तीन का सेप दे दिया। इसके बाद आगे की साइड बॉटम का निशान लगाना है। तो बॉटम हमारा साढ़े तीन इंच तो साढ़े छः इंच ऐसे ही है। इसकी हमें यहाँ पे लंबाई ये वाली रखना है और हमें इधर मार्जिन भी छोड़ना है। तो ये हम ढाई इंच, डेढ़ इंच ऐसे जो भी आपको मार्जिन लेना हो, डेढ़ इंच से एक्स्ट्रा ही लेना है, जितना भी आपको रखना हो वो रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच लिया और इस तरह से अब हमको मार्जिन वाले निशान से कोना मिलाते हुए ऐसे निशान लगाना है। इसके बाद फिटिंग वाले निशान से इधर साइड हमें एक इंच छोड़ते हुए निशान लगाना है। इस तरह से ये हमारी आस्तीन हो गई इतनी। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे ही कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमने यहाँ पे कट कर लिया है। इधर साइड से हमको ये अपनी आस्तीन खोल लेनी है। तो देखिए यहाँ से हमारी ये दो आस्तीन निकल आई। अब हम क्या करेंगे, इसको पूरा ओपन करके रखेंगे इस तरह से। ये हमने इसको ओपन करके रखा और इसी के ऊपर दूसरी वाली आस्तीन को ऐसे रखना है। इस तरह से ये हमने इसे रखा। अब हम क्या करेंगे, इसे हाफ इंच अंदर की साइड को डाउन करेंगे ऐसे। ये हमने हाफ इंच ऐसे डाउन किया, बस इसे हमें ऐसे ही कट कर लेना है। तो देखिए ये हमने इधर अंदर साइड हाफ इंच डाउन कर लिया, ये हमारी आस्तीन तैयार हो गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपनी आस्तीन और फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें हुक पट्टी और आई पट्टी भी चाहिए। तो ये जो हमारा कपड़ा साइड से बचा हुआ था, यहीं से हम निकाल लेते हैं अपनी हुक पट्टी और आई पट्टी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने अपनी हुक पट्टी और आई पट्टी कट कर लिया है। तो अब हमको अस्तर से जितने भी कपड़े चाहिए थे हमने कट कर लिया है। अब हम मेन फैब्रिक की कटिंग करेंगे। तो मेन फैब्रिक की कटिंग कैसे करते हैं ये भी सीखते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हमें अपने मेन फैब्रिक ओपन करके रख लेना है। तो देखो इसको हमने पूरा ओपन कर लिया। ये हमारा सीधा साइड है, मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ। ये जो हमारा पैटर्न है ये हमारा स्लीव्स में आना चाहिए और इधर साइड ये हम अपना बैक पार्ट निकाल लेंगे और बीच से फ्रंट पार्ट निकाल लेंगे। तो हमें कैसे कटिंग करनी है, इसको हम पूरा ऐसे उल्टा साइड को ऐसे रखेंगे, ठीक है। उल्टा साइड को पूरा बिछा के रख लेंगे इसे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने पूरा ओपन करके रखा है और रखने के बाद ये हमारा उल्टा साइड है, ठीक है। तो उल्टे साइड में हमने सारे कपड़े अपने एडजस्ट कर लिया है। देख सकते हो आप, ये बैक पार्ट है और इधर फ्रंट पार्ट है और फ्रंट पार्ट का बेल्ट ये है।
और इधर साइड हमारी हुक पट्टी, सॉरी आई पट्टी रखी है, तो सिर्फ आई पट्टी के लिए हमें यहाँ पे मेन फैब्रिक चाहिए। और इधर साइड हमारे जहाँ पे पैटर्न बना था यहाँ पे हमने स्लीव्स रखा है इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये बीच का कपड़ा मैंने बचा के रखा हुआ है, मतलब मैंने ऐसे रखा है कि सारा एडजस्ट हो जाए। और मैंने यहाँ पे बीच में बैक पार्ट में गला बनाना है, डिज़ाइन बनानी है और यहाँ पे हमें डोरी बनाना है, जो भी करना होगा यहाँ बीच से कपड़ा हमने बचा के रखना है। यानी कि इस तरह से रखना है कि हमारा सारा कपड़ा आ जाए और यहाँ पे बीच में हमारा कपड़ा भी बच जाए। तो इस तरह से बस मैं यहाँ पे हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए सारी कटिंग कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने बेल्ट की कटिंग किया है, हर जगह से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए ये हमने ऊपर वाले पार्ट की कटिंग किया है। तो इस तरह से ये हमारा फ्रंट पार्ट की कटिंग हमने कर लिया है और ये है हमारा बैक पार्ट। ये देखिए, ये हमने बैक पार्ट की भी हर जगह से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कपड़ा कट किया है। और ये हमारी स्लीव्स हैं दोनों, तो एक ये है और एक ये है, इस तरह से ये हमने कट किया है। और आई पट्टी के लिए हमने मेन फैब्रिक कट किया है। तो, तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरह से हमारे सारे पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है, मेन फैब्रिक की भी, अस्तर वाले कपड़े की भी। तो इस तरह से हमें अपने अस्तर वाले blouse की कटिंग करनी होती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसकी स्टिचिंग हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीखने वाले हैं। अगर आपको नेक्स्ट वीडियो देखना है या फिर आप लेट में देख रहे हो तो फिर आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो कि लिंक कहाँ है। आप मुझसे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको लिंक वहाँ पे दे दूंगी कमेंट में, आप सीधे जाके वहाँ से देख सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे हमारे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।